तो आप सभी बच्चों का स्वागत है हमारे चैनल Baan Education में। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं Jawahar Navodaya vidyalaya entrance exam class nine का मैथमेटिक्स का फर्स्ट चैप्टर, जिसका नाम है हमारा Number और Number System. और ये जो चैप्टर है हमारा वो Jawahar Navodaya Entrance Exam के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमारे Jawahar Navodaya Entrance Exam में इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन हमेशा आते हैं। इसीलिए ये जो हमारा चैप्टर है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। और मैं आपको बता दूं कि मैं आपको ये जो चैप्टर है इसको मैं पूरे डिटेल में पढ़ाने वाला हूं। और जो कोई क्वेश्चन हमारा Jawahar Navodaya Vidyalaya में इस चैप्टर से रिलेटेड पूछा गया वो सारे क्वेश्चन मैं आपको यहीं पे करवाने वाला हूँ। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। और एक और बात, आपने अभी तक हमारे चैनल Baan Education को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको हमारे चैनल पे Jawahar Navodaya vidyalaya Entrance Exam से रिलेटेड सारे सब्जेक्ट के वीडियो मिल जाएंगे। आपको क्लास नाइन्थ का मैथ का भी वीडियो मिल जाएगा, साइंस का भी वीडियो मिल जाएगा, आपको हिंदी का भी वीडियो मिल जाएगा और साथ ही साथ आपको इंग्लिश का भी वीडियो मिल जाएगा। मीन्स आपको हमारे चैनल पे Jawahar Navodaya Vidyalaya के सारे सब्जेक्ट के स्टडी मटेरियल मिल जाएंगे, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपको मिल जाएंगे। इसीलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मैं आपको बता दूं कि अभी जो भी चीज़ मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ वो मैं पूरे डिटेल में बनाऊंगा। और ये, और ये जो हमारा वीडियो होने जा रहा है वो Number System का क्या है, ये Number System का हमारा पार्ट वन है। पार्ट वन अगर मैं चाहता तो वीडियो को एक ही वीडियो में मैं सारा चीज़ पढ़ा देता, लेकिन मैं जो भी अभी पढ़ा रहा हूँ वो पूरे डिटेल में पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि आपको कहीं से भी क्वेश्चन पूछ दे आप उसको सोल्व कर सके। तो चलिए अब हम अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं। चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं फिर आपसे एक बार रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जब भी मैं Jawahar Navodaya vidyalaya Entrance Exam से रिलेटेड कोई वीडियो बनाऊं तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो अब हम सबसे पहले जान लेते हैं कि नंबर क्या होता है, और ये जो हमारा नंबर है यही आज का हमारा टॉपिक है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि नंबर क्या होता है। तो नंबर जो होते हैं वो हमारे दो टाइप के होते हैं। कौन कौन सा टाइप के होते हैं? तो पहला होता है हमारा Real Number और दूसरा होता है हमारा इमेजिनरी नंबर। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये जो हमारा इमेजिनरी नंबर है ये हमारा बहुत ही ज़्यादा हाई क्लास का टॉपिक है। ये जो इमेजिनरी नंबर का टॉपिक है ये आपको ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक आपको देखने को नहीं मिलेगा। और इस वीडियो में हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, हम इस वीडियो में Real Number के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये जो चैप्टर है वो एक दूसरे से कनेक्टेड है। मीन्स पार्ट वन हमारा पार्ट टू से कनेक्टेड रहेगा और पार्ट टू का जो हमारा वीडियो होगा वो पार्ट थ्री से कनेक्टेड रहेगा। अब मैं मैं बता दूं कि ये जो Real Number होता है क्या होता है ये मैं आपको बाद में बताने वाला हूँ। अब मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो हमारा Real Number होते हैं ये भी हमारा दो टाइप के होते हैं। वो होते हैं हमारा, एक होते हैं हमारा Rational Number और दूसरा होता है हमारा इरेशनल नंबर। तो ये जो आप देख रहे हैं Rational Number, ये जो है हमारा इस इस चैप्टर का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, ये हमारा Rational Number है। और फिर थोड़ा सा आपको इरेशनल नंबर भी जानना पड़ेगा। तो अब हम स्टार्ट कर देते हैं कि सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ये जो हमारा Real Number होता है, ये Real Number क्या होता है, तो यहाँ पे देखिए Real Number को हम हिंदी में क्या बोलते हैं, Real Number को हिंदी में हम वास्तविक नंबर बोलते हैं। तो those number which are either rational, which are either rational और irrational are known as real number. तो ये जो हमारा Real Number होते हैं वो या तो रेशनल होते हैं या इरेशनल होते हैं। अब यहाँ पे देखिए जो भी हमारा Natural Number है, all natural number, whole number, integer, irrational number are known as real number. तो जो भी हमारा Natural Number होते हैं, Whole Number होते हैं, ये सारे जो नंबर होते हैं वो हमारे क्या होते हैं, वो हमारे Real Number होते हैं। Means natural number, whole number और इंटीजर और इरेशनल नंबर को हम मिला देते हैं तो इन सारे के ग्रुप को क्या बोलते हैं, हम इसको Rational Number बोलते हैं। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम देख लेते हैं कि ये जो हमारा Rational Number है और इरेशनल नंबर, इसमें हमको कौन-कौन सा टॉपिक पढ़ना पड़ेगा। उससे पहले देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये, ये टू बाई थ्री है, ये हमारा क्या है, ये जो है हमारा वो Rational Number है। और मैं आपको बताया कि जो भी हमारा Rational Number या इरेशनल नंबर जो होते हैं वो हमारा Real Number होते हैं। अब यहाँ पे देखिए ये जो रूट फोर है, ये रूट अंडर फोर यानी कि ये टू ही होगा, तो ये हमारा क्या है, ये जो है हमारा वो Rational Number है और Rational Number हमारा Real Number होता है। अब यहाँ पे देखिए रूट अंडर फाइव है, ये हमारा इरेशनल नंबर है और ये भी हमारा Real Number होता है। अब वन और थ्री ये तो आपको मालूम है कि Natural Number है। तो ये सारे नंबर जो आप देख रहे हैं ये हमारे क्या है, ये हमारे Real Number है। तो चलिए अब हम अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ Rational Number के बारे में, थोड़ा सा इरेशनल नंबर के बारे में। मैं ये चीज़ इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि आगे अगर मैं पढ़ाऊँ तो आपको थोड़ा सा नॉलेज हो इन सब चीज़ के बारे में और आपको कंफ्यूज नहीं हो सके आप लोग। अब यहाँ पे देखिए जो भी हमारा Rational Number होता है ना, वो हमारा इंटीजर का ग्रुप, Whole Number और Natural Number, मतलब कि ये जो हमारा Natural Number है वो हमारा Rational Number में आता है, Whole Number भी हमारा Rational Number में आता है और इंटीजर जो है हमारा वो Rational Number में आता है। अब यहाँ पे देखिए ये जो Natural Number क्या होता है, Whole Number क्या होता है और इंटीजर क्या होता है, ये मैं पूरे डिटेल में बताने वाला हूँ। अब यहाँ पे देखिए इरेशनल नंबर जो होते हैं वो हमारे ऐसा नंबर जो परफेक्ट स्क्वायर ना नहीं होते हैं, वो हमारे क्या होते हैं, वो हमारे इरेशनल नंबर होते हैं। जैसे मैं रूट अंडर टू जो है हमारा वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, तो ये जो है हमारा वो इरेशनल नंबर हो गया। वहीं पे रूट अंडर सेवेंटी टू है, ये भी हमारा इरेशनल नंबर है। और ये जो पाई, पाई मैं आपको पूरे डिटेल में पढ़ाऊंगा, ये जो पाई है ये भी हमारा क्या है, ये भी हमारा इरेशनल नंबर है। तो अब ये Rational Number क्या होता है, इरेशनल नंबर क्या होता है, उससे पहले मैं आपको natural number, whole number, integer और Prime Number क्या होता है मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ, क्योंकि आगे आपको कंफ्यूजन नहीं हो। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले, सबसे पहला हमारा होता है Natural Number. तो Natural Number को हम हिंदी में क्या बोलते हैं, हिंदी में हम Natural Number को बोलते हैं काउंट, Natural Number को हम प्राकृतिक संख्या बोलते हैं। अब यहाँ पे Natural Number क्या होता है, counting number are called natural number. तो जो भी हमारा काउंटिंग नंबर होते हैं वो हमारा Natural Number होते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल बताऊंगा। अगर मैं आपको बोलूँ कि यहाँ पे आपको काउंट करना है कि इस फिगर में कितने घर हैं, तो आप इसको कैसे काउंट कीजिएगा, आप इस घड़ी को वन बोलिएगा, इस घड़ी को आप टू बोलिएगा, इस घड़ी को आप थ्री बोलिएगा और इस घड़ी को आप फोर बोलिएगा और इस घड़ी को फाइव बोलिएगा। तो आप बोलिएगा कि इस फिगर में हमारे पास पाँच घड़ी है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आप काउंटिंग स्टार्ट कहाँ से कर रहे हैं, आप काउंटिंग स्टार्ट कर रहे हैं वन से, और जितना सामग्री है वो आप मतलब कि आप उसको काउंट कर देते हैं, गिन देते हैं। तो ये जो है हमारा, ये जो वन टू थ्री फोर सब है, ये हमारा क्या है, ये सब जो है हमारा वो काउंटिंग नंबर है। और काउंटिंग नंबर हमारा क्या होता है, काउंटिंग नंबर जो होते हैं वो हमारा Natural Number होते हैं, Natural Number. और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आप एक चीज़ ध्यान दीजिए, काउंटिंग नंबर हमारा स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, काउंटिंग नंबर जो है हमारा वो कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ये हमारा एक से स्टार्ट हो रहा है। तो जो भी हमारा Natural Number होता है, मैं आपको बताया कि Natural Number हमारे काउंटिंग नंबर होता है। और काउंटिंग नंबर हमारा स्टार्ट कहाँ से होता है, काउंटिंग नंबर यहाँ पे देखिए, काउंटिंग नंबर जो आप देख रहे हैं ये हमारा वन से स्टार्ट होता है। वन हमारा काउंटिंग नंबर है, टू थ्री फोर फाइव सिक्स और so on, means infinite number of counting number हम लोगों के पास है। और, और यहाँ पे एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, the collection of natural number is denoted by N. और ये जो हमारे ने-, Natural Number के जो भी कलेक्शन होते हैं हम उसको किससे डिनोट करते हैं, हम उसको N से डिनोट करते हैं। जैसे मैं अगर मान लीजिए यहाँ पे हमको Natural Number का कलेक्शन लिखना है तो हम इस, इसको कैसे डिनोट करेंगे, N लिख देंगे और फिर ये जो ब्रैकेट देख रहे हैं उसमें आप one two three four five six और इन्फिनाइट तक हमारा Natural Number होता है। अब चलिए, अब हम Natural Number के बाद हम देख लेते हैं कि Whole Number क्या होता है। अब हम देख लेते हैं Whole Number क्या होता है। तो देखिए, all natural number together with zero form the collection of W of whole number written as. अब यहाँ पे देखिए, Whole Number जो होता है हमारा वो क्या होता है, Natural Number में अगर हम एक और संख्या ऐड कर देते हैं, एक और नंबर हम ऐड कर देते हैं, तो वो हमारा क्या हो जाता है, वो हमारा Whole Number हो जाता है। जैसे मैं यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये वन टू थ्री फोर क्या है, ये वन टू थ्री फोर जो है हमारा वो, ये जो है हमारा वो Natural Number है। तो मान लीजिए one two three four five six और इन्फिनाइट। अब यहाँ पे देखिए, इस फैमिली में हम एक और नंबर ऐड कर दिए, इसमें अगर मान लीजिए हम जीरो ऐड कर दिए तो ये जो हमारा नंबर का कलेक्शन हो गया, ये हमारा कौन सा नंबर का कलेक्शन हो गया, ये हमारा Whole Number का कलेक्शन हो, हो गया। और डब्ल्यू से हम क्या करते हैं, हम Whole Number को डिनोट करते हैं। और यहाँ पे देखिए, और Natural Number को हम क्या करते हैं, हम Natural Number को N से डिनोट करते हैं। तो ये सब चीज़ तो कॉमन चीज़ है, लेकिन मैं आपको इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि जब भी मैं आपको Rational Number समझाऊँ तो उसमें कुछ पॉइंट है Rational Number के, वो आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आना चाहिए। तो चलिए अब हम अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला टॉपिक है हमारा Even Number क्या होता है, Even Number और फिर हमारा ऑड नंबर। तो Even Number और ऑड नंबर बहुत ही ज़्यादा हल्का टॉपिक है, आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए, those number which are divisible by two, ऐसा नंबर जो दो से डिविजिबल होता है हम उसको क्या बोलते हैं, हम उसको Even Number बोलते हैं। वहीं पे ऑड नंबर क्या होता है, those number which are not divisible by two, उसको हम क्या बोलते हैं, हम उसको ऑड नंबर बोलते हैं। तो मैं थोड़ा सा एक बार और आपको समझा देता हूँ क्योंकि आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाए। अब यहाँ पे देखिए, ऐसा नंबर जो दो से डिविजिबल हो हम उसको क्या बोलते हैं, हम उसको Even Number बोलते हैं। और ऐसा नंबर जो हमारा दो से डिविजिबल नहीं हो तो वो हमारा क्या होगा, वो हमारा ऑड नंबर हो जाएगा। अब मैं आपको एग्जाम्पल की मदद से बता देता हूँ यहाँ पे।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टू जो है हमारा वो Even Number है, क्यों? क्योंकि टू को अगर आप टू से डिवाइड कीजिएगा तो एक बार में जो है हमारा वो टू कट जाएगा, मीन्स डिविजिबल है। अब यहाँ पे देखिए ये जो फोर है हमारा वो फोर भी क्या है, वो भी हमारा Even Number है, क्यों? क्योंकि अगर आप इसको टू से डिवाइड कीजिएगा तो ये जो है हमारा वो दो बार में चार जो कट जाएगा। वहीं पे अब यहाँ पे देखिए ऑड नंबर, तो वन को आप नहीं डिवाइड कर सकते। वहीं पे अगर आप थ्री को टू से डिविजिबल कीजिएगा थ्री को, तो यहाँ पे देखिए एक बार में तो टू आएगा, लेकिन हमारे पास रिमाइंडर क्या हो जा रहा है, रिमाइंडर हमारे पास वन आ जा रहा है। तो ये जो आप रिमाइंडर देख रहे हैं, शेष देख रहे हैं, तो यही हमें बता रहा है कि ये जो हमारा थ्री है वो हमारा क्या है, ये हमारा ऑड नंबर है। अब मैं एक और एग्जांपल दे रहा हूँ, फाइव जो है हमारा वो टू से डिविजिबल नहीं है। देखिए आप इसको भाग दीजिएगा तो चार बार में आ जाएगा और एक जो है हमारे पास क्या क्या बचेगा, ये हमारा रिमाइंडर बच गया। तो ये सब जो हमारे नंबर है जो टू से डिविजिबल नहीं है, जैसे में ये हमारा थ्री हो गया और ये हमारा फाइव, तो ये सब हमारे क्या है, ये हमारे ऐसे नंबर है जो ऑड नंबर है। अब चलिए अब हम अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। अगला हमारा टॉपिक है Prime Number, जिसको हम अभाज्य संख्या बोलते हैं हिंदी में। अब हम जान लेते हैं कि ये जो हमारा Prime Number है, ये हमारा Prime Number क्या होता है। तो those number which are divisible by one and the number itself is known as prime number. तो Prime Number को आप लोगों को बहुत ही अच्छी तरह से समझना चाहिए। मीन्स यहाँ पे देखिए Prime Number का डिफिनीशन क्या बोला है, those number which are divisible by one, ऐसा नंबर जो वन एंड इटसेल्फ से डिविजिबल हो वो हमारा क्या होता है, वो हमारा Prime Number है। मीन्स ऐसा नंबर या तो वो वन से डिविजिबल होगा या हमारा वो अपने आप से डिविजिबल होगा, यानी कि दोनों क्राइटेरिया हमारा पूरा होना चाहिए। मीन्स ऐसा नंबर जो सिर्फ वन और अपने आप से डिविजिबल हो, हम उसको क्या बोलते हैं, हम उसको Prime Number बोलते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको Prime Number का एग्जांपल बता देता हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो टू है ये हमारा क्या है, टू हमारा Prime Number है, थ्री भी हमारा Prime Number है, फाइव भी हमारा Prime Number है, seven, eleven, thirteen, seventeen, twenty one, twenty three, ये सब जो हमारे नंबर होंगे ये हमारा Prime Number होंगे। मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि ये हमारा Prime Number क्या होता है। अब यहाँ पे देखिए, अब, अब ये जो टू है, टू हमारा Prime Number क्यों है, टू जो हमारा वो Prime Number इसलिए है क्योंकि टू को या तो वन डिवाइड कर सकता है या टू अपने आप को डिवाइड कर सकता है। और यहाँ पर देखिए थ्री को, थ्री जो है हमारा वो भी हमारा Prime Number है क्योंकि थ्री को या तो वन डिवाइड कर सकता है या थ्री को थ्री डिवाइड कर सकता है। अब यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ कि Prime Number के जो होते हैं उनके पास दो ही फैक्टर होते हैं, दो फैक्टर होते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है। मतलब कि Prime Number को दो ही संख्या भाग दे सकते हैं, तो मीन्स जो संख्या जिस संख्या को भाग दे सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, वो उनके फैक्टर हो गए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो टू का, टू का फैक्टर क्या होगा, टू का जो हमारा फैक्टर है वो वन होगा और टू का फैक्टर हमारा टू होगा। वहीं पे थ्री का फैक्टर क्या है, थ्री का फैक्टर हमारा वन है और थ्री का फैक्टर खुद यानी कि थ्री है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा Prime Number है इनके पास क्या है, दो ही फैक्टर है। अब मैं आपको एक और एग्जांपल यहाँ पे दे देता हूँ। यहाँ पे देखिए, अगर मैं आपको बोलूँ कि ये जो हमारा फोर है ये हमारा Prime Number है कि नहीं, तो हम क्या करेंगे, हम इसको फैक्टर निकालेंगे। अब फोर को कौन कौन सा संख्या भाग दे सकता है, फोर को वन भी दे सकता है, फोर को टू भी दे सकता है और फोर को क्या, फोर भी दे सकता है। तो यहाँ पे आप एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि फोर के पास कितना फैक्टर आ रहा है। फोर के पास जो है हमारा वो एक फैक्टर वन हो गया, दूसरा फैक्टर टू हो गया और चौथा फैक्टर हमारा मीन्स तीसरा फैक्टर, सॉरी मैं चौथा फैक्टर बोल दिया। तो ये जो यहाँ पे फोर के पास कितना फैक्टर है, थ्री फैक्टर है, थ्री फैक्टर्स है। लेकिन हम, मैं आपको क्या बताया, मैं तो आपको बताया कि Prime Number के दो ही फैक्टर होते हैं, Prime Number के दो ही फैक्टर होते हैं। तो ये जो है हमारा वो फोर हमारा Prime Number नहीं होगा। अब मैं आपको एक और एग्जांपल की मदद से समझा देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए सिक्स अगर हमको चेक करने को बोले कि सिक्स जो है हमारा वो Prime Number है कि नहीं, तो सिक्स हमारा वन से डिविजिबल होगा, फिर ये हमारा टू से होगा, फिर हमारा ये थ्री से होगा और सिक्स से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सिक्स के पास कितना फैक्टर है, सिक्स के पास हमारा फोर फैक्टर्स है। तो ये जो हमारा नंबर है, ये हम, ये जो हमारा Prime Number नहीं है, ये भी हमारा Prime Number नहीं है। तो मैं आपको बताया कि Prime Number ऐसा नंबर होते हैं जिसको या तो वन डिवाइड कर सकता है या वो अपने आप को डिवाइड कर सकता है। तो यहाँ पे आप देखिए कि टू को कौन कौन सा संख्या डिवाइड कर सकता है, या तो वन कर रहा है या टू कर रहा है। और यहाँ पे टू के पास कितना फैक्टर है, टू फैक्टर है। तो ये जो है हमारा वो Prime Number है। थ्री भी हमारा Prime Number है, थ्री जो हमारा वो Prime Number है। और थ्री के पास भी हमारा कितना फैक्टर है, दो फैक्टर है। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि थोड़ा सा आपको मैं एक होमवर्क के तौर पे एक चीज़ आपको दे रहा हूँ। तो आपको एक से सौ तक का Prime Number आपको याद रखना है, क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। वैसे तो ये जो टॉपिक है हमारा वो सिक्स स्टैंडर्ड का है, लेकिन मैं इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि ये जो चैप्टर है वो एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो चलिए अब हम अगले टॉपिक पे पढ़ते हैं। अब हमारा मेन टॉपिक आ गया। अब हमारा टॉपिक है Rational Number. तो Rational Number क्या होता है वो मैं अब आपको समझा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए Rational Number को हम हिंदी में क्या बोलते हैं, हम हिंदी में Rational Number को परिमेय संख्या बोलते हैं। अब यहाँ पे देखिए the number of the form P by Q where P and Q are integer and Q is not equal to zero is known as rational number. तो यहाँ पे तीन पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, तीन पॉइंट Rational Number के बारे में आपको ध्यान में रखना है। तो number which are of the form P by Q, ऐसा नंबर जो पी बाई क्यू के फॉर्म में हो और पी और क्यू जो है वो हमारा इंटीजर हो और क्यू जो है हमारा वो जीरो नहीं हो, वो हमारा क्या होता है, वो हमारा Rational Number होते हैं। अब मैं आपको बता देता हूं कि Rational Number क्या होता है। अब यहाँ पे एक और हमारा मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, the collection of rational number is denoted by Q. तो जो भी हमारा Rational Number होते हैं उसके कलेक्शन को हम किससे डिनोट करते हैं, हम उसके कलेक्शन को डिनोट करते हैं क्यू से। अब यहाँ पे चलिए हम Rational Number को बहुत ही अच्छी तरह से समझते हैं, क्योंकि ये जो है हमारा वो मेन पॉइंट है। अब भी का जो ये जो हमारा टॉपिक है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे मैं Rational Number लिख रहा हूँ, Rational Number. अब Rational Number में मैं आपको बताया कि Rational Number में आपको तीन पॉइंट ध्यान में रखना है। तीन पॉइंट हमारा ध्यान में क्या रखना है कि कोई भी नंबर जो हमारा पी वाई क्यू के फॉर्म में है वो हमारा Rational Number है। दूसरा पॉइंट हमारा क्या है, P और Q जो है हमारा वो इंटीजर होना चाहिए। क्या इंटीजर होना चाहिए। और तीसरा पॉइंट हमारा क्या है, ये जो Q है वो हमारा जीरो नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए, अब मैं आपको Rational Number का एग्जांपल बता देता हूँ। अब यहाँ पे वन बाई टू जो है हमारा, ये क्या है, ये हमारा Rational Number है। क्यों? क्योंकि ये हमारा p बाई क्यू के फॉर्म में, और ये जो आप देख रहे हैं वन भी हमारा इंटीजर है और टू भी हमारा इंटीजर है, और क्यू जो है हमारा वो जीरो के इक्वल नहीं है। अब एक और एग्जाम्पल दे रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिए फोर टू बाई फोर, ये भी हमारा क्या है, ये भी हमारा Rational Number है। क्यों? क्योंकि ये हमारा पी बाई क्यू के फॉर्म में है, और साथ ही साथ टू और थ्री जो है हमारा वो इंटीजर है, और ये जो आप क्यू वाला पार्ट देख रहे हैं वो हमारा क्या है, फोर है, जीरो नहीं है। तो ये तीन क्राइटेरिया आपको पूरा होना चाहिए, ये तीनों क्राइटेरिया। अब मैं आपको एक और एग्जाम्पल की मदद से समझा देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए अगला एग्जाम्पल है मेरा माइनस फोर और फाइव, ये हमारा क्या है, ये भी हमारा Rational Number है। क्यों? क्योंकि ये हमारा पी बाई क्यू के फॉर्म में है। और यहाँ पे देखिए माइनस फोर भी हमारा इंटीजर है। इंटीजर क्या होता है, माइनस वाले नंबर, जी माइनस वाले नंबर और पॉजिटिव नंबर को हम इंटीजर बोलते थे। तो यहाँ पे देखिए ये जो है हमारा वो माइनस फोर भी इंटीजर है, और ये जो फाइव है ये भी हमारा इंटीजर है, और साथ ही साथ पी बाई क्यू के फॉर्म में है, और ये जो क्यू है वो हमारा जीरो नहीं है। अब एक और चीज़ मैं आपको कन्फ्यूजन, यहाँ पे एक चीज़ जो बच्चे में हमेशा कन्फ्यूज होते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। अब यहाँ पे इस एग्जाम्पल को आप ध्यान में देखें, ये जो फोर बाई जीरो है हमारा, ये जो फोर बाई जीरो है ये हमारा Rational Number है। तो यहाँ पे देखिए ये पी बाई क्यू के फॉर्म में है, पी बाई क्यू के, के फॉर्म में तो है। अब यहाँ पे देखिए, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जो ये जो क्यू वाला पार्ट है देख रहे हैं, क्यू हमारा क्या है, जीरो है, लेकिन Rational Number में क्या हमें बताया, क्यू जो है हमारा वो जीरो नहीं होना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये तीन पॉइंट आपको ध्यान रखना है Rational Number में। पहला तो वो हमारा पी बाई क्यू के फॉर्म में होना चाहिए, और पी क्यू जो है हमारा वो इंटीजर होना चाहिए, और तीसरा पॉइंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो हमारा क्या, Q is not equal to zero, मतलब कि क्यू जो है हमारा वो जीरो नहीं होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे क्या है, क्यू हमारा जीरो है। अब एक और चीज़ मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ। अगर मैं बोलूँ यहाँ पे जीरो बाई फाइव हमारा क्या, जीरो बाई फाइव हमारा Rational Number है, हाँ तो ये हमारा जीरो बाई फाइव जो है हमारा वो Rational Number है। क्यों? क्योंकि ये हमारा पी बाई क्यू के फॉर्म में है, पी क्यू हमारा इंटीजर भी है, और क्यू जो है हमारा वो क्या है, not equal to zero, Q जो है हमारा वो जीरो के बराबर नहीं है। तो यहाँ पे तो मैं आपको बता दिया कि Rational Number में सिर्फ और सिर्फ आपको तीन पॉइंट याद रखने हैं। अब चलिए मैं आपको Rational Number का एग्जांपल बता देता हूं और अगले पॉइंट बता देता हूं। अब यहाँ पे जो जो मैं अभी आपको डिटेल में समझाया वही चीज़ है। अब देखिए P और Q हमारा P बाई क्यू के फॉर्म में होना चाहिए, और पी क्यू जो है हमारा वो इंटीजर इंटीजर होना चाहिए, और Q जो है हमारा वो क्या होना चाहिए, Q जो है हमारा वो जीरो नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे चलिए मैं आपको Rational Number का एग्जाम्पल, अब देखिए टू बाई थ्री जो है हमारा, ये हमारा क्या है, ये हमारा Rational Number है। क्यों? क्योंकि ये जो है हमारा वो पी बाई क्यू के फॉर्म में है, और फोर बाई टेन जो है हमारा ये भी हमारा Rational Number है। क्यों? क्योंकि ये भी हमारा पी बाई क्यू के फॉर्म में है। अब यहाँ पे देखिए minus twelve by thirty two, अब यहाँ पे आपको माइनस देख के आपको कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। ये जो माइनस वाला जो नंबर होते हैं वो भी हमारा क्या होता है, ये जो हमारा नंबर होते हैं ये भी हमारा इंटीजर ही होते हैं, आपको ध्यान में रखना है। अब यहाँ पे देखिए थ्री बाई नाइन ये भी हमारा Rational Number है, अगला है हमारा sixty seven by thirty two, ये भी हमारा Rational Number है। आपको मैं बोल दूं निगेटिव साइन से आपको कोई मतलब नहीं है, बहुत सारे बच्चे निगेटिव साइन में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आपको निगेटिव साइन से कोई मतलब नहीं रखना है। तो यहाँ पे मैं आपको बहुत ही ज़्यादा डिटेल में Rational Number पढ़ा दिया। अब हम प्रॉपर्टीज ऑफ Rational Number पढ़ते हैं। हमारा प्रॉपर्टीज ऑफ Rational Number का पहला पॉइंट है there are infinitely many rational number. तो मैं आपको बता दूं कि जो भी हमारे Rational Number होते हैं वो infinite number of national number हो, Rational Number होते हैं। जैसे मैं मैं आपको एक चीज़ बताया, एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि जो भी हमारे Natural Number होते हैं, Natural Number क्या होते हैं, Natural Number जो होते हैं वो हमारा क्या होता है, Natural Number हमारा एक तरह से Rational Number होते हैं, Rational Number. अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि Natural Number भी जो होते हैं हमारा वो इन्फिनाइट नंबर में पाए जाते हैं। तो यहाँ पे जब Natural Number हमारा इन्फिनाइट नंबर में है तो ये जो Natural Number है वो एक तरह से, से Rational Number का पार्ट है। तो Rational Number भी जो हमारा होता है वो इन्फिनाइट नंबर में होते हैं। अब मैं आपको दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए there is no least और ग्रेटेस्ट Rational Number, तो ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मीन्स आप कोई भी कोई भी सबसे बड़ा Rational Number आप नहीं निकाल सकते हैं, ना ही आप सबसे छोटा Rational Number निकाल सकते हैं। अगला पॉइंट है हमारा zero is a rational number since we can write zero is equal to one by zero. अब यहाँ पे एक और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये जो हमारा जीरो होता है ये हमारा क्या है, जीरो जो होता है हमारा वो Rational Number होते हैं। Rational Number हमारा जीरो भी होते हैं। कैसे? क्योंकि हम जीरो को पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। जैसे मैं देखिए यहाँ पे ये जो जीरो है हम जीरो बाई वन लिख सकते हैं, इसको हम जीरो बाई फोर लिख सकते हैं, जीरो बाई थ्री लिख सकते हैं, जीरो बाई बाई माइनस टू लिख सकते हैं, जीरो बाई माइनस सेवन लिख सकते हैं। तो ये जो हमारा जीरो है ये हमारा क्या है, ये हमारा Rational Number है। क्यों? क्योंकि ये जो है हमारा वो पी बाई क्यू के फॉर्म में आ जा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पी बाई क्यू के फॉर्म में हमारा जीरो है। अब हम अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। अब यहाँ पे अगला हमारा पॉइंट है every natural number is rational number since we can write one is equal to one by one. अब यहाँ पे हमारा जो चीज़ मैं आपको बताया सेम चीज़ है। जो भी हमारे Natural Number होते हैं, Natural Number हमारे क्या होता है, one two three four so one, means infinite number of natural number होते हैं। तो ये जो भी हमारा Natural Number है ये हमारा क्या है, ये हमारा Rational Number होता है। क्यों? क्योंकि वन को हम वन बाई वन लिख सकते हैं, टू को हम टू बाई टू लिख सकते हैं, थ्री को हम थ्री बाई थ्री लिख सकते हैं और फोर को हम फोर बाई फोर लिख सकते हैं। और ये जो हमारा वो पी बाई क्यू के फॉर्म में है, तो ये जो हमारा नंबर है ये हमारा क्या है, जो भी हमारे Natural Number होते हैं ये हमारा क्या होता है, ये जो है हमारे वो Rational Number होते हैं। अब हम चलिए अब हम अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा अगला पॉइंट है every integer is a rational number since an integer can be written as a by one. तो यहाँ पे ये जो पॉइंट है मैं आपको बहुत ही पहले से आपको समझा रहा था कि आपको माइनस से मतलब नहीं रखना है। तो यहाँ पे जो भी हमारा इंटीजर होते हैं, चाहे वो हमारा निगेटिव इंटीजर हो चाहे वो हमारा पॉजिटिव इंटीजर हो, वो सारे जो हमारे होते हैं वो हमारे क्या होते हैं, वो हमारे Rational Number होते हैं। जैसे मैं यहाँ पे देखें माइनस थर्टी वन को हम क्या लिख सकते हैं, हम माइनस थर्टी वन को minus thirty one by one तो लिख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए तो ये जो चीज़ है ये सब चीज़ आपको आना चाहिए, बहुत ही हल्का पॉइंट है, आपको बहुत ही अच्छी तरह से आना चाहिए। हमारा एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये जो चीज़ है हमारा वो हर एक एग्जाम में पूछा जाता है और ये जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आपको एग्जाम में पूछ दिया जाएगा ये जो पाई है और ये ट्वेंटी टू बाई सेवन है ये हमारा Rational Number है कि नहीं। अब यहाँ पे आप तो बता दीजिएगा कि ये जो हमारा ट्वेंटी टू बाई सेवन है ये हमारा Rational Number है। ये हमारा Rational Number क्यों है? क्योंकि ये जो हमारा नंबर है ये हमारा पी बाई क्यू के फॉर्म में है और पी और क्यू जो है हमारा वो इंटीजर है, मीन्स ये जो है हमारा वो पी बाई क्यू के फॉर्म में है और पी एंड क्यू जो है हमारा वो क्या है, इंटीजर है और साथ ही साथ ये जो क्यू है हमारा वो जीरो नहीं है। अब यहाँ पे आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि ये जो पाई है ये क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि ये जो हमारा पाई है वो इरेशनल नंबर है, इरेशनल नंबर, ये आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान में रखना है। अब आपको मालूम नहीं है कि पाई क्या होता है तो मैं आपको बता दूं कि हमारे Jawahar Navodaya Entrance Exam के मैथ में एक चैप्टर है हमारा एरिया वॉल्यूम एंड सरफेस, तो उसमें आपको मालूम चलेगा कि ये जो हमारा सर्कल होता होता है उसके सर्कल के फॉर्मूला में हमारे पास एक डिजिट आता है और वो हमारा होता है जैसे पाई। जैसे मैं यहाँ यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो हमारा सर्कल है, सर्कल का अगर हम सरकमफ्रेंस निकालते हैं तो उस सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला आता है टू पाई आर. तो ये जो आप पाई देख रहे हैं ये हमारा क्या है, ये जो है हमारा वो एक मैथमेटिक्स का टर्म है। अब वहीं पे सर्कल का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पे भी आप पाई देख रहे हैं तो पाई के पाई आपको हमारा एरिया एंड वॉल्यूम चैप्टर में, तो ये आपको सिर्फ आपको इतना याद रखना है कि ये जो पाई है हमारा, ये पाई हमारा क्या है, जो पाई है हमारा वो इरेशनल नंबर है। इरेशनल नंबर आपको ध्यान में रखना है, इरेशनल नंबर मैं लिख दे रहा हूँ क्योंकि आपको बहुत ही अच्छी तरह से ध्यान में रखना है। और ये जो चीज़ है ये आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरह से मालूम होना चाहिए कि ये जो पाई है हमारा वो इरेशनल नंबर है। अब चलिए अब हम कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं, क्योंकि अब भी तो मैं आपको ये पार्ट वन है तो पार्ट वन में आपको ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलेगा नहीं, फिर भी मैं दो तीन क्वेश्चन आपको करवा देता हूँ। यहाँ पे देखिए which of the following is not correct, हमें बताना है कि इसमें से कौन करेक्ट नहीं है। अब यहाँ पे देखिए इलेवन is prime number, तो हाँ इलेवन जो है हमारा वो Prime Number है, तो यहाँ पे इलेवन जो है हमारा वो करेक्ट है, तो हम क्या करेंगे इसमें टिक नहीं मारेंगे, इलेवन हमारा करेक्ट है तो जस्ट हम इसमें करेक्ट है। वहीं पे two by five is rational number, तो टू बाई फाइव जो हमारा वो Rational Number है ये भी सही है। वहीं पे है हमारा माइनस एट और प्लस एट जो है हमारा ये इरेशनल सॉरी Rational Number है, तो ये भी हमारा करेक्ट है। वहीं पे यहाँ पे देखिए six by zero is rational number, तो ये जो सिक्स बाई जीरो है ये हमारा क्या है, ये हमारा Rational Number है, तो ये हमारा जो है गलत, तो ये जो हमारा वो आंसर है, क्योंकि हमें क्या पूछ रहा था कौन सा करेक्ट नहीं है, तो डी जो है हमारा वो करेक्ट है।
नहीं है। कैसे? क्योंकि सिक्स बाई जीरो जो है हमारा वो क्या है, ये हमारा Rational Number नहीं, नहीं है, क्यों? क्योंकि ये हमारा पी बाई क्यू के फॉर्म में है, लेकिन ये जो आप क्यू वाला पार्ट देख रहे हैं, क्यू क्या है, क्यू is equal to zero, तो ये हमारा क्यू जो है हमारा वो जीरो नहीं होना चाहिए। मैं आपको बताया था कि जो भी हमारे Rational Number है आप उसको तीन चीज़ पे जज कर सकते हैं। पहला कि वो हमारा पी बाई क्यू के फॉर्म में है, और पी और क्यू जो है हमारा वो इंटीजर है, और Q is not equal to zero, Q जो हमारा वो जीरो नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे अगला क्वेश्चन है हमारा, which of the following is not true, तो हमें बताना है कि इसमें से कौन सा ट्रू नहीं है। यहाँ पे देखिए पाई इज इरेशनल नंबर, तो हाँ पाई जो है हमारा वो इरेशनल नंबर है। यहाँ पे देखिए twenty two by seven is rational number, तो मैं आपको बताया, मैं आपको पाई और ट्वेंटी टू बाई सेवन को बहुत ही अच्छी तरह से बताया कि twenty two by seven is rational number, तो ये जो है हमारा वो Rational Number है। अब यहाँ पे देखिए root under six is rational number, तो रूट अंडर सिक्स जो है हमारा वो इरेशनल नंबर है, तो ये भी हमारा सही है। अब यहाँ पे देखिए अगला है हमारा root under eighty one is irrational number, तो यहाँ पे अगर आपको मालूम नहीं है इरेशनल नंबर क्या होता है तो मैं आपको बता देता हूँ। कोई भी ऐसा नंबर जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है वो हमारा क्या है, वो हमारा इरेशनल नंबर है। जैसे में देखिए ये जो हमारा फोर है ये हमारा क्या है, ये हमारा Rational Number है, रूट अंडर फोर हमारा Rational Number है, क्यों? क्योंकि ये जो है हमारा वो टू का स्क्वायर है, टू को हम स्क्वायर कीजिएगा करेंगे तो हमारा फोर आ जाएगा। वहीं पे यहाँ पे देखिए ये हमारा टू का स्क्वायर है। अब यहाँ पे देखिए रूट अंडर थर्टी सिक्स जो है हमारा वो क्या है, ये भी हमारा Rational Number है, क्योंकि इसका वैल्यू क्या होता है, सिक्स होता है। अगर आपको ये सब चीज़ अगर थोड़ा सा समझ में नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, मैं आपको cube, cube root, square and square root पढ़ाने वाला हूँ, वो भी बहुत ही ज़्यादा डिटेल में। तो ये जो हमारा रूट अंडर एट्टी वन है, रूट अंडर एट्टी वन ये हमारा क्या है, ये हमारा नाइन का क्या है, नाइन का स्क्वायर है। तो ये जो है हमारा वो गलत है, क्योंकि ये जो है हमारा वो Rational Number है, ये हमारा Rational Number है। तो हम क्या करेंगे, ये जो डी जो है हमारा वो नॉट ट्रू है, तो हम टिक मार दें। अब यहाँ पे आज का जो हमारा टॉपिक है वो खत्म हो चुका है। अब अगले वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा कि Rational Number भी जो होते हैं हमारा वो टू टाइप्स के होते हैं। पहला होता है हमारा टर्मिनेटिंग Rational Number और दूसरा होता है हमारा नॉन टर्मिनेटिंग Rational Number, जिसमें आपको देखने को मिलेगा ये जो आप ऊपर एक नंबर की तरफ आप एक लाइन देख रहे हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, हम इसको बार बोलते हैं। और आपको ये आपको अगले चैप्टर में आपको इसको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखना पड़ता है, और ये कैसे लिखना पड़ता है मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा, पूरे डिटेल में बताऊंगा। तब तक मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अभी तक आपने हमारे चैनल Baan Education को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको हमारे चैनल पे Jawahar Navodaya प्रवेश परीक्षा से संबंधित सारे सब्जेक्ट के मिल वीडियो मिल जाएंगे। तब तक आप बहुत ही अच्छे से रहिए, और अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आ रहा है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। धन्यवाद, आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।